जिस पार्टी में अपने नेता के परती भरोसा घटता है, वहीं पार्टी टूटती है। चाए वो सिफसेना रहा हो, चाए वो NCP हो, या आगे जनता दल इनाइटेड हो। दोजार चौवविस में नितीज कुमार जी और लालू प्रसाद जी को भारती जनता पाटी महा गटबंदन को हरा कर बिहार में विजय हो। नितीज जी को अब आराम करना चाहिए, कल्यान बिगा जाना चाहिए, उसमें सुसासन की सरकार अस्तापित होनी चाहिए, अब नितीज कुमार से बिहार नहीं समल सकता है। नमस्कार आप देख रहे हैं मेडिया दर्श्तन और मैं हूँ आपके साथ धंजली तिवारी। समराव चौधरी ने एक बार फिर से नितीज कुमार के उपर हमला बोला है। समराव चौधरी ने कहा है कि जिस पार्टी के अंदर नेता ही तूटने लगे तो वो पार्टी का तूटना तो निश्चिन्थ है। वो कह रहे है कि जेडियू और आर्जेडी के दोनों पार्टीयों के विधायक और सांसदों को ये डर है कि हम इस बार जीत कर बिहार में कैसे आएंगे। क्या कुछ कह रहे है समराव चौधरी आप चराव खुद सुनिए। देखिए एक ची जान लिजिए जिस पार्टी में अपने नेता के परती भरोसा घटता है वहीं पार्टी टूटती है। चाहे वह सिफसेना रहा हो चाहे वह NCP हो या आगे जनता दल उनाइटेड हो इन लोगों के नेताओं के परती जनता का भरोसा घटता है और उनके विधायकों को और सांसदों को चिंता है कि हम जीत कर कैसे आएंगे। यही मुले कारण है। आपने का आगे जनता दल यूक्या जेडियू को भी तोड़ना नहीं है। हम तो चाहते हैं कि 2024 में नितीज कुमार जी और लालू प्रसाद जी को भारतिय जनता पार्टी महा गटबंदन को हराकर बिहार में विजय हो यह कलपना हम लेके चलते हैं। आधी बात तो नितीज बाबु को याधी नहीं रहेगी तो बात हमने क्या किया। वेकार का काम है। नितीज जी को अब आराम करना चाहिए। कल्यान बिगा जाना चाहिए। और बिहार में सुसासन की सरकार अस्थापित होनी चाहिए। अब नितीज कुमार से बिहार नही बंद करवाया राजनितिक केरियर खतम कराया जनतादल उनाटिट जिसको पंजीक्रित अपरादी करता हो कैदी नमबर तई करता हो वो पार्टी आज नितीज कुमार जी लालू प्रशाजी को राजनितिक आका मान कर उनसे किताब का विमोचन करार इससे बड़ा के अंदर जब बिधायक और मंतरी ही तूटने लगते हैं तो वुस पार्टी का तो अंत निश्चिंत है उन्होंने साब तोर पर कहा है कि नितीज कुमार से अब बिहार की सता नहीं संभल रही है अब उन्हें बिहार की सता छोड़ देनी चाहिए यानिकि सम्राठ चौधरी ने कहा है कि नितीज कुमार को सीम की कुर्सी छोड़ देनी चाहिए धन्यबाद ऐसी तमाम बड़ी खपरों को देखने और सुनने के लिए बने रहीएगा मीडिया दर्शन के साथ